थर्टीन मैन
दोनों टीम के एक्स्ट्रा प्लेयर विनती है, आप तुरंत ही आइए।
त्यांची नावं तुम्हाला माहीत पाहिजे.
दोनों टीम से विनती है, आपके ट्वेल्थ मैन यहाँ भेज दीजिए।
मैं आया हूँ.
ग्लोबलिंक
हाँ इधर ही बैठ.
कर ना मी मी सांगतो. काळजी करू नका पण मी असं काय बोललो ते काय बोलले बॅलन्स करून चला.
मयूर वाघमारे बॉलर.
स्वागत है सभी दर्शकों का शारजा इंटरनेशनल स्टेडियम में। दुनिया की सबसे बड़ी tennis ball cricket league ten PL के तीसरे संस्करण के आज पहले दिन में, जहां मुकाबला दो बड़ी टीमों में होगा, ग्लोबलिंक वेस्टार शिपिंग बनाम ECRAFT SPIDER।
स्टार शिपिंग ई क्राफ्ट
ये दो टीमों के बीच मैच खेला जाएगा। दोनों टीमें बढ़िया खिलाड़ी, दोनों टीमों भी शा-, शामिल। हाँ, ECRAFT SPIDER ने टॉस जीता, पहले फील्डिंग करने का फैसला किया और बल्लेबाजी के लिए न्योता दिया है यहाँ ग्लोबलिंक वेस्टार को।
ई क्राफ्ट एक लार
हाँ हाँ.
जिमी दरबार बैटिंग के लिए तैयार और बॉलिंग के लिए, गेंदबाजी के लिए मयूर वाघमारे।
पता प्ले करें प्ले करें प्ले करें।
प्ले
हाँ प्ले
ग्लोबलिंक वेस्टार बनाम ECRAFT स्पाइडर,
जिमी और दूसरे कौन है?
एक महत्वपूर्ण मुकाबला दोनों टीमों के लिए। और ECRAFT स्पाइडर मयूर वाघमारे जो राइट आर्म फास्ट बॉलर है और इसके पहले मैच में काफ़ी बढ़िया बॉलिंग भी की थी मयूर वाघमारे, जो पनवेल देवत से बिलोंग करते हैं। पहली गेंद मयूर के द्वारा टप्पा खाने के बाद थोड़ी सी स्विंग होती हुई सीधा विकेट कीपर के हाथों में जाती हुई।
ऐसा जाता देगा वाइट देगा क्या देगा।
ना वाइट देने का ऐसा लग रहा हाँ।
और पहली मतलब शुरुआत काफ़ी अच्छी रही। पावर प्ले का ओवर है, तीस गज के दायरे के बाहर दो ही खिलाड़ी होंगे, उसका फायदा बल्लेबाज को लेना होगा।
वही कंफ्यूजन अपने को होता ना।
अगली गेंद मयूर सही ठिकाने पर, इस बार भी गेंद मयूर द्वारा।
बॉलिंग है।
इसके पहली जो गेंद थी थोड़ी सी धीमी गति से थी, ये गेंद थोड़ी सी रफ्तार से की। वेरिएशन मयूर के गेंदबाजी में देखने हमें मिलता है, इसीलिए पिछले दो साल में इस गेंदबाज ने काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी इसने इसके द्वारा की गई। मयूर
किसको बोलना बोलिए।
अगली गेंद lower full toss on side की दिशा में खेलने की कोशिश और दो रन दौड़कर पूरे किए दोनों बल्लेबाजों द्वारा। टेनिस बॉल का क्रिकेट खेला जा रहा है एक जागतिक मंच पर, शारजा इंटरनेशनल स्टेडियम पर, और ये शुरुआत है। आने वाले दिनों में टेनिस बॉल क्रिकेट और ऊपर जाएगा और जागतिक स्तर पर खेला जाएगा। पिछले कुछ दिनों पहले क्रियो कप में भी टेनिस बॉल खेला गया था इंग्लैंड में। मयूर की गेंद लॉन्ग ऑफ की दिशा में खेली गई जिमी के द्वारा। जिमी और प्रदीप दो बल्लेबाज बल्लेबाजी के लिए और पहली ओवर में स्कोर होता हुआ तीन बिना कोई विकेट को खोए। जीएसडब्ल्यू ग्लोबलिंक वेस्टार शिपिंग।
दुनिया भर से आए हुए खिलाड़ी अपने खेल का जौहर दिखाने के लिए शारजा इंटरनेशनल स्टेडियम पर, मगर टेनिस बॉल का। इस बार भी इस स्ट्रोक को खेला लॉन्ग ऑफ के जानिब, तब तक एक रन पूरा करेंगे। पावर प्ले के ओवर में अब तक बांध के रखा है बल्लेबाजों को बड़ा स्ट्रोक खेलने से मयूर ने, और यही खासियत है इस गेंदबाज की, वेरिएशन करते हैं, अच्छी लाइन और लेंथ पर गेंदबाजी करते हैं, इसीलिए पिछले दो साल में काफी तरक्की की है इस गेंदबाज ने। मयूर मयूर ने फिर एक बार बेहतरीन गेंदबाजी ब्लॉक होल में करने की कोशिश थी, कभी धीमी गति से कभी कभी रफ्तार से। मयूर जिस तरह की गेंदबाजी की, पहले ओवर का के समाप्ति के बाद स्कोर हुआ है चार रन बिना कोई विकेट खोए। ओसामा जी।
जी हाँ, पहले ओवर की समाप्ति पर स्कोर पहुंचा है चार बिना कोई नुकसान के। उम्दा ओवर ये देखने को मिला मयूर द्वारा, बहुत ही बढ़िया स्टार्ट दी है चार रन पर, एक ओवर डाली है और चार रन केवल दिए हैं। पहला डॉट, दूसरा डॉट, तीसरी गेंद पर आए दो रन, उसके बाद एक रन, एक रन और डॉट गेंद। बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी का प्रदर्शन, लेकिन इस तरीके की जब आपको स्टार्ट मिलती है तो आपके गेंदबाजों का मनोबल भी काफी ऊंचा हो जाता है। चंदू जी, मैं आपसे बताना चाहूंगा कि इस तरीके की स्टार्ट जब मिलती है, यदि वो गेंदबाजी में हो या फिर बल्लेबाजी में हो, आने वाले खिलाड़ियों का मनोबल काफी ऊंचा हो जाता है, जिसकी वजह से आपके फील्डिंग में भी आपको सपोर्ट मिलेगा, साथ ही साथ गेंदबाजी में भी।
काफी दिलचस्प है क्रिकेट का खेल, और यही क्रिकेट का खेल अब हम सबको लेके आए शारजा इंटरनेशनल स्टेडियम में। कभी हंसाता है, कभी रुलाता भी है खेल क्रिकेट का, मगर पूरे जीवन में हम सबको बहुत आनंद दिया है इस खेल में, नाम है क्रिकेट का। और उसमें भी अगर ये खेल टेनिस बॉल क्रिकेट का हो तो बिग हिट, बड़ा स्ट्रोक, मगर सीधा फील्डर के हाथ में और एक विकेट का पतन होता हुआ ग्लोबलिंक वेस्टार शिपिंग टीम का।
ये देखिए एक्शन रिप्ले, लंबा शॉट लगाने का प्रयास, लेकिन वहां पर सीधे फील्डर के हाथों में गेंद जा बैठी और खामियाजा भुगतना पड़ा प्रदीप को। अपनी विकेट गंवाकर वापस पवेलियन का रुख अपनाते हुए बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी साकिब द्वारा आते ही पहली ही गेंद पर सफलता दिलाई अपनी टीम को।
फील्डर कौन फील्डर?
अविनाश है बैट्समैन
कामयाबी हासिल की गेंदबाज शाकिब, जो पाकिस्तान पंजाब से बिलोंग करते हैं और बड़ा स्ट्रोक लगाना चाहते थे बल्लेबाज, मगर सीधा फील्डर के हाथों में गेंद जाती हुई और एक विकेट विकेट या वापस लौटता हुआ चार पर एक। नए बल्लेबाज बल्लेबाजी के लिए अविनाश अविनाश रामगुड़े, महाराष्ट्र tennisballcricket का और एक बड़ा सितारा बल्लेबाजी के लिए शारजाह इंटरनेशनल स्टेडियम पर टेन पीएल टूर्नामेंट में पिछले पंद्रह बीस सालों से अविनाश रामगुड़े ने काफी बढ़िया क्रिकेट खेला है, बड़ी-बड़ी टीमों के लिए क्रिकेट खेला है, बड़ी-बड़ी प्रतियोगिता में खेला है। आज टेन पीएल के तीसरे संस्करण में देखना है अविनाश रामगुड़े किस तरह की भूमिका निभाते हैं। इसके उनको स्क्वायर लेग की दिशा में खेलने की कोशिश, अच्छी गेंद और गुड लेंथ पे पिचिंग हुई थी, थोड़ा शफल होके खेलना चाहते थे स्क्वायर लेग की जानिब, एक रन मिलेगा, स्कोर पांच पर। अब तक अच्छी गेंदबाजी रही है ECRAFT टीम की, कोई भी बड़ा स्ट्रोक लगाने में कामयाब नहीं हुए बल्लेबाज अब तक। काफी किफायती, काफी कसावट भरी गेंदबाजी हो रही है जो मयूर ने की और अब साकिब कर रहे हैं, दोनों द्वारा काफी बेहतरीन गेंदबाजी इस पावर प्ले के ओवर में।
जी हाँ,
इंटरग्लोब
बिल्कुल सही कहा है आपने चंदू जी, जैसे कि आपने कहा कि बांध कर रखा है बल्लेबाजों को, कोई मौका नहीं दे रहे हैं वहां पर रन बनाने का। इसकी एक वजह यह भी है कि इसी ओवर की पहली गेंद पर विकेट गंवाई थी और साथ ही साथ सफलता दिलाई थी साकिब ने। तो जैसे कि विकेट जाती है तब दबाव निश्चित रूप से बल्लेबाजी पर आता है और उसी के कारण आप लंबे शॉट्स नहीं लगाते हैं ताकि थोड़ा सा सेट हो जाएं और जल्दबाजी में ना के एक और विकेट गंवाएं और ताकि प्रेशर दोबारा से बहुत ज्यादा होकर वापस बल्लेबाजी पर आए। ये भी एक कारण होता है रन ना बनने का।
शाकिब की ये गेंद सामने की दिशा में खेला इस स्ट्रोक को और चार रन हासिल किए अपने टीम के लिए। बेहतरीन स्ट्रोक, जिमी दरबार के बल्ले से निकला स्ट्रोक चार रनों के लिए। रन की जरूरत है, रन निकालने होंगे बल्लेबाज को।
बल्लेबाज का काम ही रन निकालना है और देखते इस प्रतियोगिता में आज काफी बढ़िया बल्लेबाजी देखने मिली, विश्व स्तर का क्रिकेट देखने मिला। फिर एक बार बड़ा स्ट्रोक स्क्वायर लेग की दिशा में इस बार जिमी के बल्ले से आता हुआ और एक चौका। धाकड़ धाकड़ बल्लेबाज है, ताबड़तोड़ बल्लेबाजी के लिए जाने जाते हैं गुजरात का इंडिया के प्लेयर जिमी दरबार। आठ गेंदों में बारह रन कर चुके हैं अब तक, स्कोर चौदह पर एक विकेट के नुकसान पर।
Hello
Team Globalink Westar Shipping
hello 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 hello
ten PL का ये तीसरा संस्करण। इस बार अच्छी गेंद पॉइंट की दिशा में खेलना चाहते थे, ए, मगर एक रन जरूर हासिल करेंगे। एक रन से स्कोर आगे जाता हुआ पंद्रह रनों पर। दो ओवर की समाप्ति के बाद एक विकेट खोकर पंद्रह रन टीम ग्लोबलिंक वेस्टार।
hello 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 आवाज कम किया है क्या? Hello hello
इसके बाद मुकाबला इंटरग्लोब मरीन जिसमें जलीस शेख को आप देखेंगे और eleven warriors Dubai Y B L Bhushan Patil.
hello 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 hello. Team, uh, 11 Warriors, YBL and Interglobe Marine are requested to share their playing 11 before, uh, the end of next over, and I will request both the captains to be ready near the toss box for, uh, the toss ceremony. Thank you.
तिकडे बसू सर बाहेर मागं.
फील्डिंग में इतना टाइम नहीं देना चाहिए। एम्पायर्स को बोलो थोड़ा पुश करने के लिए गेम
तर वळूयात मातृभाषेकडे पुन्हा एकदा मराठीमध्ये समालोचनासाठी. दोन ओव्हर झालेले आहेत, पंधरा रन एक विकेट, पंधरा पे एक. आणि या तिसऱ्या ओव्हरसाठी आमंत्रित केलं जात आहे बॉलिंगसाठी. पाहूयात कोणाला आमंत्रित केलं जात आहे, कारण आपण जिमी दरबार जो गुजरातचे खेळाडू आहेत, आतापर्यंत चांगली कामगिरी त्यांनी केली आहे. दुसऱ्या बाजूला अविनाश पप्पू रामगुडे, टेनिस क्रिकेट विश्वातील एक धडाकेबाज डावखुरे हाताचे बॅट्समन म्हणून देखील त्यांना ओळखलं जातं, तर ते देखील या ठिकाणी आपल्याला पाहायला मिळतील. रायगडचे खूप नामवंत खेळाडू देखील या ठिकाणी आज आपल्याला खेळायला खेळताना पाहायला मिळत आहेत.
अरे अभी और दो मैचेस होना है।
जाऊयात मॅचच्या दिशेने पुन्हा एकदा, ज्या ठिकाणी
ये नाइन्थ मैच है।
इसरो इसरो बोलो इसरो।
नहीं नहीं, इसके बाद दो है।
इसरू
देखो आप, ये
बॉलिंगसाठी येताना पाहायला मिळतील, जे श्रीलंकेला बिलॉंग करतात.
ये ना इंटरग्लोब और इलेवन
ECRAFT ECRAFT spider बनाम ग्लोबलिंक वेस्ट आर शिपिंग ही मॅच आपण या ठिकाणी पाहत आहोत. एका बाजूला जर पाहिलं तर जावेद यांचा अनुभव आहे, दुसऱ्या बाजूला जर पाहिलं तर एक ECRAFT आपण एका एका बाजूला पाहू शकता. जिमीच्या बॅट मधून निघालेला हा फटका खेळण्याचा प्रयत्न जरूर या ठिकाणी झाला होता, परंतु स्वतः बॅलन्स गेला. बॉल पुन्हा एकदा आतमध्ये पाठवला जातोय आणि धाव घेण्याचा प्रयत्न या ठिकाणी पाहूयात काय होत आहे. दोन धावा मात्र या ठिकाणी घेतल्या जाईल. एकाच बॉलवर बऱ्याचशा घटना घडल्या. साकिब त्या ठिकाणी होते, कॅच पकडली आणि तिसऱ्या पंचांची या ठिकाणी मागणी करण्यात आलेली आहे. हा सिक्स आहे का की बॉल आतमध्ये पाठवलेला आहे हे चेक करतील आमचे तिसरे पंच, तिसरे अंपायर असलम सरगुरु सर, सरगुरु सर या ठिकाणी आहेत. तर क्रिकेटमध्ये जास्तीत जास्त टेक्नॉलॉजी, जास्तीत जास्त पारदर्शकता यावी ह्यासाठीचा हा प्रयत्न या ठिकाणी टेन पी एल जागतिक स्पर्धा स्तरावरील स्पर्धा या ठिकाणी पाहतोय आणि सर्व काही त्या सुविधा या ठिकाणी उपलब्ध करण्यात आलेल्या आहेत ज्या एका इंटरनॅशनल व्हेन्यू अर्थातच शारजा स्टेडियमवर मध्ये या ठिकाणी आहोत आणि ती या ठिकाणी उपलब्धता देखील आपण पाहू शकता. स्वप्न पूर्ण झालंय कित्येकांचं, स्वप्न पूर्ण झालंय कित्येकांच्या कुटुंबियांचं, स्वप्न पूर्ण झालंय कित्येकांच्या फॅमिलीचं देखील, कारण त्यांना आपण शारजामध्ये खेळताना पाहतोय. लहानपणापासून आतापर्यंत शारजामध्ये आपण असंख्य मॅचेस पाहिल्यात, परंतु शारजामध्ये खेळण्याचं स्वप्न पूर्ण होतंय, शारजामध्ये मात्र मॅच पाहण्याचं स्वप्न पूर्ण होतंय आणि शारजामध्ये कॉमेंट्री करण्याचं स्वप्न देखील पूर्ण होतंय. कारण हे कुणामुळे शक्य झालंय तर फक्त पेट्रोमॅन इव्हेंट, टेन पी एल आणि आरिफ भाई आणि त्यांच्या संपूर्ण टीमचे आभारी आहोत, कारण कोणी स्वप्नातही या गोष्टी पाहिल्या नसतील. आणि कारण, अ, काम करण्याच्या सेव्हन्टीची टीम देखील आम्हाला कळवते की आमचंही स्वप्न या ठिकाणी पूर्ण होताना पाहायला मिळत आहे, कारण शारजाही पाहायला मिळत आहे आणि त्याचबरोबरीने आपला जो आवडता खेळ आहे क्रिकेटचा आणि त्या खेळासाठी आपण इकडनं येणं ही खूप मोठी गोष्ट आपल्याला या ठिकाणी पाहायला मिळत आहे. तर थर्ड अंपायर या ठिकाणी, अ, डिसिजन येईल आणि जो काही डिसिजन येईल दोन्ही टीमला बंधनकारक असणार आहे.
अभी ये छह के पापा देखते हैं क्या है। तीन है।
टेन पी एल स्वप्न सोळा टीमने पाहिलंय, एकाच टीमचं ते पूर्ण होणार आहे आणि कोणती टीम असणार आहे ते मात्र आपल्याला या ठिकाणी पाहायचं आहे. तिसरे पंच या सर्व गोष्टी पडताळतील आणि तदनंतर जो निर्णय असेल थर्ड अंपायरकडून येईल आणि ते या ठिकाणी आपल्याला पाहायचं आहे तो निर्णय काय असेल याची उत्सु-, उत्सुकता, याची उत्कंठा.
आमचे जे स्पॉन्सर्स आहेत पेट्रोमॅन जे टायटल स्पॉन्सर आहेत त्याचबरोबर जर पाहिलं तर शारजा क्रिकेट स्टेडियम जे व्हेन्यू पार्टनर आहेत ECRAFT media digital partner Delhi Darbar जे F N B partner W B T tick दोन रन मिळतील. डब्ल्यू बी टी टिक टिंबर्स जे सपोर्ट स्पॉन्सर आहेत गल्फ इंटरनॅशनल जे सपोर्ट स्पॉन्सर आहेत ग्लोबल कॉम्प्युटर जे सपोर्ट स्पॉन्सर आहेत एरियन आयजिन गार्ड जे सपोर्ट स्पॉन्सर आहेत डबल ओके किट पार्टनर त्याचबरोबर एअर अरेबिया जे ट्रॅव्हल पार्टनर आहेत मेल्ट ऑटर जे बेवरेज पार्टनर आहेत सेवन्टी सेवन्टी जे लाईव्ह स्ट्रीमिंग पार्टनर आणि टूल्स मायक्रो प्रायव्हेट लिमिटेड जे क्रिएटिव्ह पार्टनर. अठरा. अठरा रन आपण धावफलकावर पाहतोय. एक जबरदस्त मॅच सुरू आहे शारजा इंटरनॅशनल स्टॅडि स्टेडियममध्ये टेन पी एलची. यावेळेला आपण पाहू शकता बॉल इसरू यांचा टप्पा पडल्यानंतर थोडासा उसळी घेतोय कटही होतोय आणि फलंदाजाला बीट करत जिमी दरबार यांना बीट केलंय आणि विकेट किपरच्या हातामध्ये या बॉलला पाठवलंय. तर प्रयत्न करावा लागणार आहे. आज धावांसाठी प्रयत्न करावा लागणार आहे. आज विकेटसाठी डॉट बॉलसाठी एकाच्या हातात आहे बॅट जो बॅटिंग करणार आहे. एकाच्या हातात आहे बॉल जो बॉलिंग करणार आहे. तुमच्या आमच्या सर्वांच्या नजरा खेळपट्टीवर आहेत. यावेळेला बिग हिट करण्याचा प्रयत्न केला जातोय. बॉल हवेत आहे आणि फिल्डर बॉलच्या खाली येत आहेत. कॅच सुटलेली आहे. आणि पाहूया कॅच महत्वाची असते. कॅचेस विन द मॅचेस असं म्हटलं जातं. आणि या ठिकाणी आता जिमी दरबार सारख्या एका धडाकेबाज बॅट्समनला मिळालेलं जीवदान यापुढे नंतर काय होईल ते मात्र या ठिकाणी पाहायचं आहे. तर स्कोर जर पाहिला तर पुढे जाताना पाहायला मिळेल तो जाईल एकोणीस वर. नाईन्टीन.
साढ़े बारह एक।
ग्लोबलिंक वेस्टार शिपिंग एक मोठी टीम आहे. गेल्याही वर्षी जर पाहिलं तर या टीमने खूप चांगली कामगिरी केली होती आणि यावेळेला बॉलिंगसाठी इसरू पुन्हा एकदा येताना पाहायला मिळतील तर अविनाश रामगुडे. पुण्याच्या क्रिकेटमध्ये ज्यांना खूप मोठा मापदंड आहे एक आदर आहे आणि कित्येक वर्ष त्यांनी ते क्रिकेट गाजवलंय. आज पुन्हा एकदा संधी आली आहे आपल्या पुणेरी क्रिकेटला जागतिक मंचावर आणण्याची आणि तो प्रिय त्यासाठी या ठिकाणी आपण पाहतोय ते मात्र अविनाश रामगुडे यांना. यावेळेला देखील एक अप्रतिम चेंडू या ठिकाणी टाकताना पाहायला मिळाले इसरो आणि यावेळेला बॅटची एज घेतली आणि यष्टी रक्षकाने अप्रतिम कामगिरी करत असताना विकेटला माघारी पाठवलाय. अविनाश बाद.
काय क्रिकेटला दिवस आलेत आणि ते देखील टेनिस बॉल क्रिकेटला. आय, खूप चांगली बॉलिंग या ठिकाणी होताना पाहायला मिळाली इसरू यांची. एकोणीस वर दोन विकेट. कधी कुणाला वाटलेही नसेल आपण अगदी छोट्या छोट्या ग्राउंडवर क्रिकेट खेळता खेळता आपण क्रिकेट कुठे कुठे खेळतो? आपण क्रिकेट, अ, खाली पार्किंगमध्ये खेळतो, आपण क्रिकेट रस्त्यावर खेळतो, आपण क्रिकेट शाळेच्या आवारात खेळतो, आपण क्रिकेट, अ, बिल्डिंगच्या आवारात खेळताना पाहायला मिळतो, समुद्र किनाऱ्यावर चौपाटीवर देखील आपण क्रिकेट खेळतो. तर आपल्याला ज्या ज्या ठिकाणी जशी जशी संधी मिळते आपण क्रिकेट खेळतो, कारण हा क्रिकेटचा खेळ आहे आपला आवडता आणि लाडका. तिसरी ओव्हर या ठिकाणी सुरू आहे, एकोणीस वर दोन.
कीपर है। हाँ वाजिद
Nineteen for loss of two wicket.
तो किसने कैच क्या
Globalink Westar Shipping
पकड़ा वाजिद ने पकड़ा कैच।
बॅटिंगसाठी नवीन बॅट्समन येताना पाहायला मिळतील आपल्याला. मॅगी अनंत वाघ, अंबरनाथचा आणखीन एक सितारा आपण पाहतोय, ज्या सिताऱ्याला अंबरनाथ, अंबरनाथ ते शारजापर्यंतचा प्रवास करत असताना अंडरआर्म क्रिकेट विश्व देखील गाजवणारा हा बॅट्समन आपल्याला पाहायला मिळतोय, तो मात्र आज शारजा स्टेडियमवर अनंत वाघ. आ, या बॉलला मात्र ऑन साईडच्या दिशेने खेळलं गेलंय. एक रन तर त्या ठिकाणी घेतली जाईल. ग्राउंड स्ट्रोक खूप चांगल्या पद्धतीने खेळतात. मॅगी या टोपण नावाने प्रसिद्ध देखील आहेत हे. तर, अ, बॅटिंगसाठी आलेले आहेत अनंत वाघ. ओव्हर नंबर जर पाहिलं तर या ठिकाणी तिसरी सुरू आहे आणि आतापर्यंत खूप चांगली बॉलिंग या ठिकाणी या क्राफ्ट टीमची आपल्याला पाहायला मिळते. वीस वर थांबवलंय, दोन विकेट माघारी परतलेले असताना. बॉलिंगसाठी पुन्हा एकदा इसरू, बॅटिंगसाठी आपल्याला या ठिकाणी पाहायला मिळतील जिमी धडाकेबाज जिमी दरबार. यावेळेला मात्र संयम दाखवत चांगला बॉल होता. अ, खोलवर टप्प्याचा बॉल टाकण्याचा प्रयत्न, सरळ बॅटला त्याला कव्हरच्या दिशेने खेळण्याचा प्रयत्न झाला, एक धाव घेतली गेली आणि स्कोर जर पाहिला तर तीन ओव्हर संपल्यानंतर twenty one loss of two wickets.
Global shipping इधर है ना?
Team Globalink Westar Shipping तीन ओव्हर संपल्यानंतर या ठिकाणी आपण पाहू शकता एकवीस, अ, धावा झालेल्या आहेत, दोन विकेट माघारी परतल्यानंतर. अजूनही या ठिकाणी, अ, पाहू शकता कशा प्रकारची कामगिरी केली जाईल.
प्लॅनिंग केलं जातं. क्रिकेट हा सांघिक खेळ आहे. या खेळामध्ये तुम्हाला प्रत्येकाला झोकून द्यावं लागतं. बॅट्समन असेल, बॉलर असेल, फिल्डर असेल, प्रत्येकाला आपलं काम करावं लागतं. एकाची कामगिरी जरी खराब झाली तरी देखील ती टीम पराभूत होण्याची संभावना असते. म्हणूनच की काय पहा, एक टीम मीटिंग होते आणि त्या मीटिंगला अकराच्या अकरा खेळाडू त्या ठिकाणी उपस्थित राहतात. एक निर्णय होतो आणि त्याच्या हातात बॉलिंग सोपवली जाते आणि त्याचबरोबर अशाच निर्णयाच्या आधारे देखील बॅट्समन मैदानात पाठवले जातात. परंतु बॅट आणि बॉलचं हे युद्ध आपल्याला खूप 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 आनंद देतं. इंग्रजांनी संपूर्ण भारत, पाकिस्तान, बांगलादेश, श्रीलंका या सर्व भागामध्ये इंग्रजांनी हा खेळ आणला, परंतु तो हा खेळ आपल्या सर्वांचा लाडका झालाय. बॉलिंगमध्ये परिवर्तन केलं जात आहे. बॉलिंगसाठी जोएब
Interglobe Marine, captain of Interglobe Marine, please report near the commentary box for the toss. Toss will happen after this over. Thank you.
Jimmy, सर्वांच्या नजरा या जिमीवर असणार आहेत, कारण धडाकेबाज बॅट्समन आहेत गुजरातचे. केव्हाही मॅचचं पारडं बदलू शकतात. जोएब शाह यांच्याकडे देखील क्षमता आहे चांगली गोलंदाजी करण्याची, कारण इकडे आलेला प्रत्येक जण बेस्ट आहे. कुणी इकडे येत नाही, जो चांगली कामगिरी केली आहे तोच इकडे येऊ शकतो. हे आहे प्रोफेशनल क्रिकेट. यावेळेला समोरच्या दिशेने स्ट्रोक खेळण्याचा प्रयत्न फॉलो थ्रू मध्ये अडवला जातोय. एक एक डॉट बॉल महत्त्वाचा असेल तर पाहूया, आणि तो कॉन्फिडन्स देईल मात्र बॉलर्सला. आणि दुसऱ्या बाजूला जर पाहिलं तर एक एक मोठा फटका खेळावा लागेल, रन कराव्या लागतील. हातात जी बॅट आहे लाकडाची, त्या बॅटने रन करायच्या आहेत, धावा करायच्या आहेत. आम्हाला शारजा गाजवायचं आहे, आम्हाला टेन पी एल जिंकायची आहे, याचसाठी सर्व आलेत. बिग हिट करण्याचा प्रयत्न या ठिकाणी होतोय. जिमी बिग हिट प्रयत्न करण्याच्या प्रयत्नात या ठिकाणी माघारी परत दिला. आणि पहा टाळ्यांचा गजर वरतून होताना पाहायला मिळेल, कारण हे समर्थक असतील ECRAFT टीमचे. आणखीन एका विकेटचं पतन, धडाकेबाज जिमी माघारी. इंटरग्लोब मरीन कैप्टन से विनती है आप तुरंत टॉस के लिए आइए.
अर्षद अर्षद
अर्शद मेमन होंडो
हे काय तुमच्या तोंडावर असेल नाव.
जे वाड्याला बिलॉंग करतात, वाडा पालघर, धडाकेबाज बॅट्समन आहेत. गेल्या पर्वात देखील याच मैदानात लांबच लांबवर सिक्स त्यांनी खेळले होते आणि ग्लोबलिंक वेस्टार शिपिंग टीम मधून खेळत असताना तो कारनामा केला होता. तोच धडाकेबाज बॅट्समन ज्याने गत वर्षी सहा बॉलमध्ये सहा सिक्स मारण्याचा कारनामा केला होता, तोच बॅट्समन धडाकेबाज बॅटिंगसाठी येताना आपल्याला पाहायला मिळतील. खेळ आहे क्रिकेटचा, जो आहे आपला सर्वांचा लाडका. पाहत आहोत आपण सध्याच्या घडीला आंतरराष्ट्रीय ख्यातीच्या शारजा इंटरनॅशनल स्टेडियमवर.
यावेळेला एक चांगला ड्राईव्ह केला जातोय समोरच्या दिशेने. एक धाव त्या ठिकाणी घेतली जाईल. स्कोर जर पाहिला तर एकने पुढे जाईल, जाऊन पोहोचते तो मात्र बावीस रनवर. खूप चांगली बॉलिंग आतापर्यंत केली जाते टीम ECRAFT टीमच्या माध्यमातून. आणि ज्या पद्धतीने
Spiders.
ECRAFT SPIDERS यावेळेला बॅट तर फिरवली गेली परंतु मोठ्या स्ट्रोकमध्ये परावर्तित करू शकले नाही. जबरदस्त या ठिकाणी बॉलिंग म्हणता म्हणावी लागेल ज्या पद्धतीने फलंदाजांना बांधून ठेवलंय, कारण चौथी ओव्हर सुरू आहे, केवळ तेवीस रन धावफलकावर लगावले गेलेल्या आहेत. आणि मागील मॅचमध्ये देखील चांगली कामगिरी झाली होती या टीमकडून, परंतु थोड्याशा चुका त्यांच्या रा-, झाल्या होत्या. कदाचित त्यानंतर कॅप्टनने मीटिंग घेतली, सर्वांना एकत्र केलं आणि हेच सांगितलं की आपल्याला त्या चुका टाळायच्यात, आपल्याला शारजामध्ये जिंकायचं आहे. यावेळेला पुन्हा एकदा उसळी घेतलेला बॉल पाहायला मिळतोय. जोएब शहा काय बॉलिंग केली जाते, अप्रतिम. आणखीन एक डॉट बॉल येताना पाहायला मिळतोय. तीन विकेट माघारी परतल्यानंतर ट्वेंटी थ्री. जबरदस्त बॉलिंग आपण या ठिकाणी पाहतोय. एक एक डॉट बॉल बॉलरला कॉन्फिडन्स देतो, एक अधिक ऊर्जा देतो, ते आपण पाहत आहोत या टेन पी एलच्या तिसऱ्या पर्वामध्ये. खोलवर टप्प्याचा बॉल त्याला खेळलं गेले ऑन साईडच्या दिशेने. डीप मिडॉनला मात्र फिल्डर त्या ठिकाणी आले, बॉल अडवण्याचा प्रयत्न जर जरूर झाला आणि, अ, परंतु तोपर्यंत एक धाव पूर्ण केली गेली. अशा रीतीने पहिल्या चार ओव्हर संपलेल्या आहेत आणि चार ओव्हर संपल्यानंतर स्कोअर झालाय चोवीस, twenty four loss of three wicket after four over.
बहुत बहुत शुक्रिया चंद्रकांत शेटे। आइए चलते हैं आज की रात के आखिरी टॉस की तरफ। इलेवन वॉरियर्स वाईबीएल यानी कि यश बिसिया लायंस और उनका मुकाबला होने जा रहा है इंटरग्लोब मरीन आईजीएम भूषण पाटिल और जलीस शेख। ये दो हमारे कैप्टन्स हमारे साथ जुड़ चुके हैं और इस मैच का टॉस अंजाम देने जा रहे हैं फिरोज भाई। आइए फिरोज भाई, स्ट्रेटेजिक टाइम आउट में ये टॉस हम करा के ले रहे हैं। 10 PL is the call. 10 PL. Bhushan, uh, you won the toss, and uh, what is your decision?
Uh, we'll field first.
Is there going to be any change in the team?
Yes, uh, Usman Pacer is uh, out for this match and uh, Dilip Bijwa is in for this match.
Final question, are you satisfied the way your team played the first match, or you still see a scope of improvement?
No, honestly, no. Uh, but uh, it was as it was the first match. So for the bowlers and the batsmen, it was a like a practice uh, match. And uh, now we'll come back strongly in the second match. Uh, we have uh, just learned the conditions and we'll execute now.
Thank you so much Jalees भाई, पहली बार शारजा इंटरनेशनल स्टेडियम पर आप यहाँ पर खेलने आए हुए हैं, कैसा महसूस कर रहे हैं?
बहुत प्राउड फील हो रहा है कि शारजा जैसे एक हिस्टोरिक ग्राउंड पर यहाँ पर खेलने का मौका मिल रहा है।
और आप अगर टॉस जीते तो क्या डिसीजन लेते?
टॉस जीतकर बल्लेबाजी करने का प्लानिंग था, पर सामने वाली टीम ने वो मौका दे दिया है। We'll see.
तो पहले बल्लेबाजी करते समय कोई टारगेट आपके आंखों के सामने?
जी, एक्चुअली में थोड़ा ड्यू फैक्टर भी काम करेगा अभी यहाँ पे, तो हम लोग सेवेंटी प्लस रन टारगेट सेट करने का ये करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया फिरोज भाई आपका भी, दोनों कैप्टन्स का भी। इलेवन वॉरियर्स वाईबीएल ने टॉस जीतकर फील्डिंग करने का फैसला किया, पहले बैटिंग करेगी इंटरग्लोब मरीन। आज की रात का आखिरी मुकाबला अब से कुछ देर बाद। आइए लौट चलते हैं अभिजीत पवार के पास कमेंट्री बॉक्स में। शुक्रिया।
धन्यवाद हरीश सर। स्कोर बढ़ता हुआ इस एक सिंगल के साथ 25 रनों पर। आज के दिन का ये आठवां मुकाबला चल रहा है और ECRAFT SPIDERS ने टॉस जीतकर पहले फील्डिंग करने का निर्णय लिया। अभी तक तो हाल उनके लिए बहुत ही सही है। मैगी कुछ एक अच्छा प्रयास करते हुए, बहुत अच्छी गेंद। देखिए, इसीलिए मयूर वाघमारे जाने जाते हैं अपने इस बॉलिंग स्किल्स के लिए, अपने इस हुनर के लिए। उन्होंने न केवल अपने परिसर बल्कि पूरे महाराष्ट्र और पूरे इंडिया में, अ, बहुत ही कम समय में बहुत बड़ा नाम कमाया है। ये उनकी काबिलियत है, ये उनका टैलेंट है और इसी के बलबूते पर ECRAFT SPIDERS की टीम में आज वो बॉलिंग का नेतृत्व करते हुए। ये लो फुल टॉस डिलीवरी थी, विकेट टेकिंग डिलीवरी, लेकिन गेंद क्लियर होती हुई बाउंड्री के बाहर। मिलेंगे 6 रन या चौका। अंपायर के निर्णय के लिए हम वेट करेंगे। या ये 10 पीएल बाउंड्री तो है, ये 10 पीएल सुपर 6 मिलेगा। अरशद होंडो का ये बहुत ही तगड़ा प्रहार। देखिए, अगर हम गेंदबाजी की तारीफ करते हैं तो जिस प्रकार से बैटिंग क्रम में आकर मैगी एंड अरशद होंडो ने कुछ ही गेंदों में अपने आप को सेटल किया, एक अच्छी पार्टनरशिप बनाई और उस पार्टनरशिप को कहीं ना कहीं अब एक बड़े स्कोर की तरफ लेकर जाने की कोशिश कर रहे हैं। थर्ड अंपायर की मदद ली जा रही है। थर्ड अंपायर देखकर अपने इस निर्णय को स्पष्ट करेंगे, क्या ये 6 है या क्या 4 है।
यस जी हाँ, छह रन का निर्णय मिलता हुआ हमारे मैच रेफरी थर्ड अंपायर जो दोहरी भूमिका में है असलम सरगुरु सर, इनकी जितनी भी सराहना की जाए उतनी कम है। जिस प्रकार से पेट्रोवान इवेंट्स के माध्यम से टेन पीएल सीजन तीन का एक बेमिसाल आयोजन एक नए तख्त पर लेके जाता हुआ ये सीजन है। इस सीजन में आज का ये पहला दिन और ये शाम के सत्र की ये जो मैच चल रही है, ECRAFT SPIDERS की टीम बहुत ही बड़े पैमाने पर वापसी करते हुए इस अतिरिक्त रन के साथ ग्लोबलिंक वेस्ट स्टार शिपिंग का स्कोर आगे बढ़ता और एक स्लॉग हिट करने की कोशिश डीप स्क्वायर लेग रीजन पर खिलाड़ी मौजूद है, लेकिन मैगी एंड होंडो को थोड़ा सा संभलना होगा। आउटफील्ड में ड्यू अब धीरे धीरे करके क्यों ना हो, लेकिन अब बढ़ती जाएगी। आपको रनिंग बिटवीन द विकेट थोड़ी सी संभलनी होगी। बॉडी वेट लेग्स पैरों पर ट्रांसफर हुआ था अरशद के लिए, शायद उनको थोड़ी सी चोट आई है, मेडिकल एड की रिक्वायरमेंट पड़ सकती है। प्लीज मैं रिक्वेस्ट करूंगा हमारी मेडिकल टीम, अगर जरूरत है तो please. Hondo all okay, Arshad Hondo all okay, या थैंक यू. देखिए ऐसे समय पर जब आप शारजा क्रिकेट स्टेडियम में खेलते हैं तो अपने आप को सुरक्षित रखना कितना इंपॉर्टेंट है। एक गलती आपको इस टूर्नामेंट से कहीं ना कहीं इंजरी होती तो आपको एक कदम पीछे रखना पड़ेगा। लेकिन अरशद होंडो फिटनेस उनकी जबरदस्त है। मयूर की अगली गेंद अक्रॉस खेला हुआ ये एजाज के पास लॉन्ग ऑन की तरफ जाती हुई, जो टीम का नेतृत्व कर रहे एक युवा और एक बहुत ही निडर कप्तान है एजाज, जिन्होंने इस तीसरे सीजन में अपने कप्तानी का हुनर दिखाया है। सो स्कोर हुआ है चौंतीस रन पर, ये पांचवा ओवर चलता हुआ आखिरी गेंद है इस ओवर की। मयूर वा, वाघमारे इन्होंने निर्धारित रखा केवल वो एक सिक्स इस पूरे ओवर को थोड़ा सा खराब करता हुआ, लेकिन एक बड़ी वापसी, कैच का मौका और मौका दोनों हाथों से बहुत ही आसानी से ये कैच लिया। अरशद होंडो हुए आउट, बड़ा विकेट, बड़ी मछली जाल में और एक झटका जीएसडब्ल्यू के लिए। पांच ओवर के समाप्ति के बाद चौंतीस पर चार ग्लोबलिंक वेस्टार शिपिंग की टीम को एक ही बड़ा झटका लगा है, क्योंकि अरशद होंडो जैसा एक अच्छा बल्लेबाज वापसी करता हुआ एक अच्छा कैच लिया गया। अरबाज ने जिस तरह से जज किया, क्योंकि ट्वाइलाइट में इस तरह के कैचेस को जज करना, जो एक हाइट पर चले जाते हैं, एक ऊंचाई पर चले जाते हैं, उस कैच को निर्धारित रखना अपने सुरक्षित हाथों में, ये एक फील्डर की काबिलियत को स्पष्ट करता है। नए बल्लेबाज दाखिल हुए कृष्णा पवार, जो अरशद होंडो की जगह लेने आए हैं और निश्चित रूप पर उनसे बड़ी अपेक्षाएं रहेगी। 18 गेंदों का खेल निर्धारित है। इन 18 गेंदों में मैगी एंड कृष्णा दोनों को एक आक्रामक रवैया अपनाना बहुत ही जरूरी होगा। मयूर ने अपने दो ओवर के निजी स्पेल में 14 रन देकर एक विकेट हासिल किया। बहुत ही किफायती ओवर, इकोनॉमिकल स्पेल उन्होंने पूरा किया। जोहेब शाह जो अपने दूसरे और आखिरी ओवर के स्पेल में आ जाएंगे। पहले ओवर में उन्होंने तीन रन देकर एक विकेट हासिल किए। ये बड़ा हिट करने की कोशिश कृष्णा पवार अक्रॉस आए, लंबी हिट करने की कोशिश, लेकिन संपर्क इतना खासा हुआ नहीं। अगर हम विकेट को देखें तो पूरे दिन इसी विकेट पर हम आठवां मैच खेल रहे हैं और विकेट बहुत ही ज्यादा हरकत में अब भी नजर आ रही है। पहले के मैच में लेके पहले चार मैचों में बॉलर्स को बहुत ही अच्छी मदद हुई, इसके बाद बैट्समैन के लिए गई, बाद में इवन स्टीवन विकेट नजर आती है। हल्की सी रोलिंग की गई है, पिच को बहुत ही अच्छी तरह से बनाया गया है, पूरी मखमली सतह है, जो ग्रीन एरिया दिखाई दे रहा है बाउंड्री की तरफ, बहुत ही तेज विकेट है और शारजाह क्रिकेट स्टेडियम की सबसे खूबी रही है। एक अच्छा विकेट, मखमली सतह, फील्डर्स, सारे प्लेयर्स को यहाँ खेलने का एक बड़ा मौका पेट्रोमान इवेंट्स की तरफ से आरिफ भाई और उनकी पूरी टीम ने लगातार तीन साल इसी तरह का बढ़िया आयोजन का स्तर रखा गया और ये साल तीसरा साल बेमिसाल। Broadcasting team 7070 superb as a unit, पूरे पूरे की पूरे ब्रॉडकास्टिंग टीम ने एक अच्छा प्रयास किया है। और जिस प्रकार से हमारी ऑपरेशंस टीम है, जिन्होंने प्लेयर्स और सभी का ख्याल रखते हुए मैचेस ऑन टाइम शेड्यूल रहे, प्लेयर्स, ओनर्स, टीम मैनेजर्स, इन सबका भी उतना हम धन्यवाद करते हैं क्योंकि उन्होंने समय की मर्यादा को रखकर हर एक काम आज सही समय पर ग्रैंड ओपनिंग सेरेमनी की गई। इसके बाद सारे मैचेस कंटिन्यू, हम एंटरटेनमेंट क्रिकेट देख रहे हैं, एक उत्तम दर्जे की उच्च कोटि की दर्जेदार क्रिकेट हम देख रहे हैं। और एक स्लॉग हिट करने का प्रयास कृष्णा पवार द्वारा, लेकिन केवल एक रन से संतुष्ट होना होगा। इस एक रन के साथ रनों की स्थिति पहुंचती हुई सैंतीस रनों पर चार विकेट के नुकसान पर। हमारे साथ कमेंट्री बॉक्स में इस पूरे टेन पी एल सीजन तीन का जो इतिहास अपने सुवर्ण से सुवर्ण अक्षरों से अर्जित करते हुए हमारे स्कोरर नादिर भाई और राहिल दोनों जन मौजूद है। एक बड़ा हिट, दो रन लेने की कोशिश, दूसरे का कॉल को स्वीकारा और ये बहुत ही किफायती दो रन है। सिंगल्स को डबल में कन्वर्ट करना होगा, डबल्स को ट्रिपल में कन्वर्ट करना पड़ा, चौके लगाने पड़ेंगे क्योंकि ये डेथ ओवर्स है। डेथ ओवर्स यानी कि आखिरी के कुछ ओवर बची हुए, उसमें ज्यादा से ज्यादा रन बनाना होगा। ECRAFT SPIDERS की टीम काली शेख और उनकी पूरी टीम ने आज एक बहुत ही बड़ा कमबैक किया है इस सेकंड मैच में। पहले मैच में जो गलतियां हुई उन गलतियों को दुरुस्त करते हुए ये छोटी गेंद, बड़ा हिट और उतनी ही अच्छी fielding deep square leg region पर तीन रन बचाए अपने टीम के लिए आजम ने। और देखिए साथी के जो दस खिलाड़ी है वो उनका मनोबल ऊंचा करते हुए एक बहुत ही अच्छी और नेक ओवर की समाप्ति की है सो, सोहेब शाह ने, जिन्होंने अपने दो ओवर के निर्धारित स्पेल में नौ रन देकर एक विकेट हासिल किया। स्कोर है चालीस पर चार, छह ओवर के समाप्ति के बाद। जिस तरह से हम बैटिंग स्कोर कार्ड देख रहे हैं, चालीस रन सर्वाधिक रन, जिमी दरबार ने क्विक फायर सत्रह रन बनाए पंद्रह गेंदों में, इसरो ने उनकी विकेट ली, आजम का एक अच्छा कैच, प्रदीप आउट हुए एक रन पर, अविनाश आउट हुए एक रन पर, मयूर वाघमारे ने इसरो को और एक एक विकेट प्राप्त हो, होता हुआ और अरशद होंडो की एक बहुत बड़ी विकेट मयूर वाघमारे इनको मिली। सो एक अच्छा बॉलिंग यूनिट हमने देखने मिला। इसरू को एक विकेट प्राप्त हुआ है, मयूर वाघमारे को एक विकेट, साकिब इनको एक विकेट और जोएब शाह इनको एक विकेट। चारों ही गेंदबाजों ने एक एक विकेट लेकर अपने परचम बुलंद किए हैं और बहुत ही इकोनॉमिकल स्पेल रहा है। पहला विकेट गिरा चार पर, दूसरा उन्नीस, फिर तीसरा इक्कीस और चौथा विकेट चौंतीस पर गिरा है। तो फॉल ऑफ विकेट्स को देखकर हम यही प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि एक अच्छी वापसी ECRAFT SPIDERS। लेकिन अब बचा हुआ जो दो ओवर का खेल है, इसमें जीएसडब्ल्यू की टीम को यानी कि ग्लोबलिंक वेस्टार शिपिंग की टीम को आक्रामक रवैया अपना अपनाना होगा, निडरता दिखानी होगी, अपनी बैटिंग स्किल्स, अपनी हिटिंग स्किल्स को दिखाना होगा, क्योंकि ये जो दोनों बल्लेबाज है मिडल ऑर्डर की, मिडल ऑर्डर की बैटिंग को पूरी तरह से संभालते हैं। इनको एक अटैकिंग क्रिकेट दर्शाना बहुत ही जरूरी है। लो फुल टॉस गेंदों को कंप्लीट करना होगा, बड़े हिट में कन्वर्ट करना होगा। ये सारे जो क्रिकेटिंग स्किल्स है, एबिलिटीज है, आखिरी की दो ओवर में इसी तरह से खेलना बहुत ही जरूरी होगा, अनिवार्य होगा, क्योंकि पैंसठ से पचहत्तर का स्कोर ये जीएसडब्ल्यू टीम के लिए बहुत ही फाइटिंग टोटल होगा, क्योंकि उनके पास एक अच्छी बॉलिंग स्ट्रेंथ है। लेकिन बॉलर्स को कहीं ना कहीं मौका देना बहुत जरूरी है। एक सम्मानजनक स्कोर खड़ा करने की कोशिश और पहली गेंद बहुत ही आक्रामक तरीके से खेला है, कैच की कोशिश नाकामयाब, one bounce over the fence, मिलेंगे चार। ये गेंद की शुरुआत, इस ओवर की शुरुआत जबरदस्त, दमदार, असरदार शुरुआत।
देखिए, कैच लेने की कोशिश जरूर की कैप्टन ने, लेकिन उनके हाथ से गेंद निकल गई और निकलते ही चार रन उस गेंद पर लिख दिया गया था। चार के साथ चौवालीस पर चार, ये सही सोच है, सकारात्मक रवैया मैगी और कृष्णा ने दोनों ने लगाया, लेकिन मैगी की यहाँ सराहना करनी होगी, उनकी तारीफ करनी होगी। गेंद बहुत अच्छी थी, ब्लॉक होल डिलीवरी करने का प्रयास, फॉरवर्ड पिचिंग की गई थी, लेकिन इनसाइड आउट एकदम बॉटम एंड पर वो स्ट्रोक लगा, लेकिन गेंद चार रन की तरफ बढ़ गई। देखिए फिर से उसी तरह की गेंद इसरू की, अच्छी डेथ बॉलिंग कर रहे हैं, बिल्कुल सही सोच है। इस गेंद में एक रन मिला, पांच रन आए पहले दो गेंदों पर। शारजा क्रिकेट स्टेडियम पर आप सीधा प्रसारण देख रहे हैं सेवेंटी सेवेंटी यूट्यूब चैनल और टेन पी एल डॉट नेट के माध्यम से। लगातार व्यूअर्स की संख्या जो है वो बढ़ रही है और क्यों ना हो कल के दिन के लिए, कल के शाम के लिए हम सब बड़े ही बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। कल का एक बहुत ही यादगार लम्हा होगा, यादगार दिन होगा, इंडिया बनाम पाकिस्तान ठीक साढ़े आठ बजे यूएई टाइम के अनुसार और भारत में ठीक दस बजे होगा और पाकिस्तान में साढ़े नौ बजे के तकरीबन ये मैच सीधा प्रसारण आपको देखने मिलेगा। कई बड़े नाम, कई बड़े क्रिकेटर्स, कई बड़े सितारे और इतिहास में, हिस्ट्री में पहली बार इस तरह का टेनिस बॉल क्रिकेट का एक बहुत ही उम्दा आयोजन का स्तर रखा जाएगा।
माइक के पास आके रिपोर्ट करने के लिए माइक।
इंटरग्लोब मरीन की टीम से रिक्वेस्ट है कि वो जो वीआईपी क्लोजर है उनके यहाँ प्लीज आए। इंटरग्लोब मरीन की टीम, पूरी टीम से रिक्वेस्ट है, InterGlobe Marine team please VIP enclosure के यहाँ आकर अपना सारी टीम का वेरिफिकेशन कराए। माइक सर वहां उपस्थित है, उनसे आप पूरा टीम वेरिफिकेशन कराए। Thank you. तो चलिए क्रिकेट की ओर बढ़ते हैं। बहुत अच्छा कैच लिया गया मयूर अरबाज की तरफ से, लास्ट विकेट जो होंडो का गिरा, एक थोड़ा सा ब्रेक लगाने की कोशिश जरूर की है ECRAFT SPIDERS की टीम ने, लेकिन मैगी अपने एक आक्रामक रवैये के साथ बैटिंग करते हुए इस ओवर में छह रन दिए हैं चार गेंदों में इसुरु ने। डेथ गेंदबाजी इनकी एक बहुत ही प्रमुख एबिलिटी है, उनकी बहुत ही बड़ी स्किल है और इसुरु ने निर्धारित रखा है पहले चार गेंदों में। देखिए छोटी गेंद, थोड़ी सी एक वेरिएशन दिखाई, गेंद की स्पीड को कम किया, दो रन आसानी से पूरा करेंगे मैगी एंड कृष्णा। इस दो रन के साथ रनों की स्थिति पहुंचती हुई 48 रनों पर। देखिए पंकज हमारे डिजिटल स्कोरर अपडेटेड जो स्कोर लैग दिखाई दे रहा है उनके माध्यम से हमारी पूरी ब्रॉडकास्टिंग टीम, ऑलमोस्ट हमारी 20 प्लस टीम है, वो बहुत मेहनत करी। आप सभी को हाई क्लास ब्रॉडकास्टिंग टेलीकास्ट दिखाई दे रहा है, अ, सारे score analysis, in depth analysis देखने मिल रहा है। ये इस सीजन तीन जो बेमिसाल चल रहा है टेन पी एल थ्री का, इसकी ये सारी झलकियां हैं पहले दिन की। ये बड़ा हिट और मिलेंगे इसी बड़े हिट पर टेन पी एल सुपर सिक्स।
देखिए मैगी का ये कमाल है, सात ओवर की समाप्ति के बाद स्कोर को पहुंचा उन्होंने 54 for 4। At the end of 7 over score is 54 for 4। और मैगी की उस आखिरी गेंद के स्ट्रोक के बारे में असलम सर भी यहाँ कॉम बॉक्स में खुश हो गए कि जिस तरह से शफल हुआ है ऑफ स्टंप पर और एक बैठक हिट उनके फेवरेट रीजन पर जाकर उस गेंद को पहुंचा है। सो मैगी आत्मविश्वास के साथ बैटिंग करे, कृष्णा को ये पहले गेंद पर बहुत जरूरी होगा, या तो चौका मारे या तो एक रन निकालकर स्ट्राइक लौटाए। ये सोच रहे कि 22 रन पर नॉट आउट है, सिर्फ 14 गेंदों में एक सिक्स और एक फोर। ये बैटिंग का हाल है मैगी का। एक अपने टीम की प्रमुख जिम्मेदारी उन्होंने संभाली अरशद होंडो, और जिस प्रकार से दरबार आउट होने के बाद उन्होंने एक एंड को संभाला है, सिर्फ संभाला नहीं है कि रनों की गति बरकरार रखे, रखी जाए, ये भी उनकी सही सोच रही है। आखिरी ओवर है, इस ओवर में कम से कम 12 से 15 रन आए, यही सोच होगी मैगी की। और ECRAFT के लिए अगर हम बात करें तो ECRAFT निश्चित रूप पर रोकना चाहेंगे, कहीं ना कहीं 65 से अंदर तक रोकने की कोशिश करेंगे। खुद कैप्टन अपने ही, अपने आप पर ही विश्वास रखते हुए आखिरी निर्णायक ओवर एजाज अनवर इनकी तरफ से किया जाएगा। ये बहुत ही क्रूशल रहेगा क्योंकि एजाज अपना पहला ओवर करने जा रहे हैं और ये एक इंपॉर्टेंट फैक्टर होगा इस मैच में। कृष्णा की again slower delivery wicket keeper के लिए मौका नहीं, लेकिन जो थर्ड मैन के खिलाड़ी है उन्होंने बहुत ही अच्छा काम किया है, वेल डन। कुछ रन बचाना यानी कि अल्टीमेटली सेकेंड इनिंग में those run you have scored, जितने भी रन आप बचाएंगे ऑटोमेटिकली वो स्कोर हो जाएंगे सेकेंड इनिंग के लिए। ECRAFT SPIDERS ने बहुत ही अच्छी बॉलिंग यूनिट, फील्डिंग का स्तर बहुत ही उम्दा रहा, लेकिन डेथ इनिंग्स में मैगी की बैटिंग ने सभी का दिल खुश कर लिया है। स्पेशली जो डगआउट से उनके लिए बहुत ही पॉजिटिव आवाजें आ रही हैं, उनके लिए कॉल आउट किया जाए, come on Maggi, hit some more sixes. उनकी तरफ से अपेक्षाएं बढ़ रही है और अपेक्षा को पूरा करते हुए मैगी, लेकिन सीधे फील्डर के हाथ में गेंद हाथ से निकल गई। ये बड़ा ड्रॉप होगा। ऐसा लग रहा था कि मैगी अपेक्षा को पूरा ही करने जाएंगे, लेकिन सीधे फैजल ने इस मौके को गवा दिया। देखिए स्लॉट में थे उनकी, लेकिन बैट के ब्यूटी स्पॉट पर अगर गेंद नहीं लगेगी तो वो गेंद बाउंड्री के पार नहीं जाएगी। और फैजल का एक अंतिम क्षणों में गेंद हाथों से पॉप आउट हो गई, एक लाइफलाइन मिली। ये बड़ा हिट कृष्णा का, और कृष्णा ने बाउंड्री को पार कर दिया, मिलेंगे 6 रन।
देखिए, हम मैगी के लिए बात कर रहे थे, लेकिन कृष्णा पवार जगह बनाई, इनका ये वार सिक्सर का वार था। और जब भी कृष्णा पवार सिक्सर का वार करते लिए देख, सोच लीजिए आपकी और एक सिक्स आने को है, क्योंकि एक सकारात्मक ऊर्जा का संचार यहाँ दोनों ही बल्लेबाज करते हुए। यहाँ बड़ा मैच और एजाज अनवर को विकेट मिला, बड़ा विकेट, कृष्णा होंगे आउट, लौटेंगे पैविलियन में। देखिए, ईंट का जवाब यहाँ पत्थर से दिया एजाज अनवर ने। पाँचवें विकेट का पतन जीएसडब्ल्यू टीम के लिए, बासठ पर पाँच। कृष्णा पवार 10 रन पर आउट हुए, सात गेंदों में। और एजाज का एक एटीट्यूड और अप्रोच देखिए कितना जबरदस्त, वो चाहते थे ये विकेट मिले और देखिए उनको ट्रैप किया गया। गेंद में आप अगर पेस को वेरिएट करेंगे तब जाकर आपको ऐसे विकेट अपने ही फॉलो थ्रू पर कैच लिया गया। Caught and bowled, Krishna Pawar out on 10 with help of just one six. This is the turning point of the game. ये एक बहुत अच्छा मोमेंट होगा ECRAFT SPIDERS के लिए। उनके ओनर अनडाउटेडली खालिद शेख बहुत ही खुश नजर आते हुए। What a ball it is. सही गेंद, बैट्समैन को फॉलो किया और यॉर्कर लेंथ पर गेंदबाजी की। हाथ खोलने का मौका नहीं मिला जावेद शेख के लिए, उन्होंने अपना निजी खाता खोल दिया इस एक रन के साथ। आखिरी गेंद है नादिर, दिलों की धड़कनें थोड़ी सी तेज होती हुई कि आखिरी गेंद पर क्या होगा। 63 for 5, last ball to go, आखिरी गेंद और आखिरी गेंद पर अच्छा कनेक्शन है नहीं, देखना है कैच पकड़ा है, बहुत ही जबरदस्त कैच लिया गया आजम के लिए और एक कैच पकड़ने का मौका, और वो आसानी से कैच छोड़ेंगे नहीं, ऐसा मौका गवाएँगे नहीं। So 63 for 6 at the end of 8 overs. कि मैगी ने अपनी जिम्मेदारी बखूबी निभाई, आखिरी गेंद पर सिक्स चाहते थे लेकिन उनकी वो चाहत पूरी नहीं हुई। 16 गेंदों में 23 रन बनाए मैगी ने, एक चौका और एक सिक्स। बैटिंग कार्ड अगर हम देखें 63 for 6 at the end of 8 overs, दो एक्स्ट्रास, दो वाइड दिए गए। सर्वाधिक रन बनाए मैगी ने 23 और दूसरा सर्वाधिक स्कोर जिमी दरबार ने 17 रनों पर, प्रदीप अविनाश ने एक एक रन बनाए और अरशद होंडो ने 8 रन और कृष्णा पवार में क्विक फायर इनिंग्स 7 गेंदों में 10 रन बनाए। जावेद शेख नॉट आउट रहे एक पर। अगर बॉलिंग स्कोर कार्ड पर देखें तो ये बहुत ही अच्छे संकेत है ई क्राफ्ट, ECRAFT SPIDERS के लिए। एजाज अनवर ने 2 विकेट हासिल की, इसरू ने एक विकेट, मयूर वाघमारे एक विकेट, साकिब मंशद ने एक विकेट और जोहेब शाह ने एक विकेट हासिल की। इकोनॉमिकल गेंदबाजी रही, एक बड़ा कमबैक किया। सो ये रहा आठ ओवर का हाल जिस प्रकार से मैनहट्टन ग्राफ आप देख रहे हैं, ये थोड़ी सी जो बिल्डिंग है वो ऊपर नीचे रही। यही बात कहीं ना कहीं अगर बिल्डिंग ऊपर जाती रहती तो एक स्कोर ये 80 या 85 तक कन्वर्ट हो सकता था। सो, अच्छी स्पेल अच्छी क्रिकेट हमने पहले इनिंग में देखी है। 63 for 6 at the end of 8 overs. आएँगे कुछ ही लम्हों के बाद, देखिएगा ये एड ब्रेक आपके लिए।
दादा कालो जाओ।
DJ please music. Thank you so much. ये सेकेंड इनिंग की शुरुआत करेंगे, रनों का पीछा किस तरह से होगा इसका आंखों देखा हाल सुनाएंगे the very young talented and very enthusiastic commentator none other than AK Osama is very popularly known as Osama, so we'll also call you Osama. Osama, it's back to you. Thank you.
Thank you Abhijit, thank you so much. ECRAFT SPIDERS, I request to please send the batsmen into the field.
Welcome back to the second innings of the game between ECRAFT Spider taking on Global Link Weststar Shipping. And as a result so far, ECRAFT Striker Spider have won the toss, selected to field first, and managed to wrap up the Global Link Weststar Shipping's inning on 63, and the target which is set down by them is 64 right in front of Global Link Weststar Shipping. So the batsmen are out, the opening batsman, the opening pair is out to chase the target here. And let's, let's have a quick and a brief look at the sponsors of 10PL Season 3 sponsors. I would like to thank them from the bottom of my heart, starting up with Petroman title sponsor, and followed by Sharjah Cricket Stadium venue partner, ECRAFT Media digital partner, Delhi Darbar food and beverages partner, and moving on, it's the WBT Tech Timber support sponsors, followed by Gulf International support sponsor, Global Computers support sponsor again, Area Hygiene, Area and Hygiene Guard support sponsor, OOK Oak Kitting partner, Air Arabia travel partner, Melt Water Beverages partner, 7070 live streaming partner, Tools Micro Private Limited creative partner. I would like to thank you all, each and everybody, for making this event a grand, successful and a memorable one with all your efforts by stepping up for the sponsoring of this event. Let's get back to the momentum now. ECRAFT Spider. The batsmen are out to chase the target of 64 runs in just 48 legal deliveries. Global Link 12th man, I request you to please send your 12th man out here. Faisal and Wajid, the opening batsman, are on the crease. Faisal gonna take the charge. He's on to the strikers then. Aniket Rao, the man with the ball. There you go.
Beautiful delivery right into the block hole. Wanted to play towards the extra cover area, but couldn't make the contact of the ball with the bat and landed safely in the hands of the wicketkeeper. A dot ball to start the over. A lot depends on the power play because 64 is just a target which is not a very big one here at the stadium. First runs onto the board for ECRAFT Spider, and that comes off the bat of Faisal, and he is of the mark too. Wajid now onto the strike. Beautiful delivery again straight into the block hole area. Beautiful piece of running between the wickets. What a great combination. Now this is always be a troubling factor for the bowler and the fielding side, 'cause whenever you are having a right hand, left hand combination, that troubles a lot to the fielding department as well as to the bowling department. Beautiful ball this time. The ball is high up in the sky. Fielder coming underneath it and an easy catch into the safe hands. First wicket down. And the man with the golden arm, Aniket, has done the job. Jimmy Darbar, the man who took a very easy catch into the safe hands and shown the way to Faisal to walk back towards the pavilion. First wicket down for ECRAFT Spider.
ट्वेल्व मैन को बुलाओ।
Global Link 12th man. I please request you to send your 12th man towards the commentary box. Captain of Global Link, please cooperate. Send your 12th man right here. अपने 12th man को यहाँ पर भेजें।
नाम नहीं मालूम।
ये जो फील्डिंग कर रहे हैं उसकी टीम का ट्वेल्थ मैन निकल जाओ।
Azam, the new man in to replace Faisal. Beautiful ball and again high up in the sky, fielder coming underneath it. At this time, that was a tough chance. But if you want to win the game, those tough chances needs to be get counted. Four runs any which ways. End of the over with that boundary after the completion of very first over. Still one ball remaining.
हो ॲक्च्युली मी पण मग तोच केलं बसून बसून राहिलं ना
Nicely ball this time again. He makes it count. Played towards the mid-on area. Beautiful piece of footwork over there. Definitely saved some runs for his team. A couple of runs again counted in the scorecard. With that couple of runs, end of the over after the completion of very first over in the second innings, ECRAFT SPIDERS score goes to 8 for the loss of one big wicket. That is Faisal.
तो अंपायर को पूछेगा तो टेंशन नहीं ला अंपायर को पूछो बॉलर बॉलर आएगा तो जरा पूछो।
एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करना चाहूंगा सेकंड इनिंग्स के दूसरे ओवर के चलते हैं टेन प्रीमियर लीग सीजन थ्री, जो कि टेनिस बॉल क्रिकेट वर्ल्ड कप के नाम से भी जाना जाता है, प्रस्तुत किया गया है आपके खिदमत में पेट्रोमैन इवेंट्स की ओर से, और जिसके स्पॉन्सर्स यहां पर आगे आए हैं, जो कि जिनकी मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। टेन पीएल सीजन थ्री के स्पॉन्सर्स हैं पेट्रोमैन।
दोनों से अलग अलग बोल।
क्या
काय रे काय बोलतो? ह्याच्या बादची मॅच कोणाची आहे?
अरे पूछो।
इलेवन वॉरियर्स दुबई
असलम भाई पूछो
यार मला लागे स्कोरिंग.
आरिफ भाई को बुला रहे शायद। आरिफ भाई को बुला रहे शायद।
जी हाँ, मैं बात कर रहा था टेन प्रीमियर लीग सीजन थ्री के स्पॉन्सर्स की, जो कि ऑफिशियल स्पॉन्सर्स हैं, जिनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगा, जिन्होंने अपना बेस्ट फुट आगे रखा और अपनी दलेरी का सबूत दिया है। यहाँ पर टेन प्रीमियर लीग सीजन तीन के ऑफिशियल स्पॉन्सर्स का मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। पेट्रोमैन टाइटल स्पॉन्सर, इनके साथ ही साथ मैं शुक्रिया अदा करना चाहूंगा शारजा क्रिकेट स्टेडियम, जो कि है venue partner, ECRAFT media digital partner, Delhi Darbar food and beverages partner, W B T tech timbers support sponsors, Golf International support sponsors, Global Computers support sponsors, Aryan Hygiene Guard support sponsors, OOK Oak Kitting partner, Air Arabia travel partner, Melt Water Beverages partner, 7070 live streaming partner, and last but not the least, Tools Macro Private Limited creative partner. मैं तहे दिल से आप सभी का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, जिन्होंने, जो कि आपने अपनी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी स्पिरिट के साथ, स्पोर्टिंग स्पिरिट के साथ अपने कदम को आगे बढ़ाया है और इस बहुत ही बेहतरीन ऐतिहासिक टूर्नामेंट को कामयाब बनाने में अपना योगदान दिया है। जिसके चलते मैं एक और चीज बताना चाहूंगा, हिंदुस्तान बनाम पाकिस्तान एक बड़ा मुकाबला, नुमाइशी मुकाबला जो कि कल होने वाला है शारजा अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट मैदान पर, जिसका इंतजार जोरों शोर से काफी सालों से पूरे विश्व भर के दर्शक कर रहे हैं। जहां पर गेंद निकलेगी इस्लामाबाद से तो बल्ला घूमेगा नई दिल्ली का, जहां पर गेंदबाज आएंगे हिंदुस्तान से अपने जौहर बताने के लिए तो बल्लेबाज पाकिस्तान के तैयार होंगे अपने बल्लेबाजी के हुनर को बिखेरने के लिए। जी हाँ, इसी तरह से मैं आप सभी का शुक्रिया अदा करना चाहूँगा। यदि आपका योगदान इसी तरीके से बरकरार रहेगा तो वो दिन दूर नहीं जब पेट्रोमैन इवेंट्स के जरिए से हम एक ब एक टेनिस बॉल क्रिकेट की सीरीजें आपके आगे ला सकते हैं। जी हाँ, ट्राई सीरीज हो सकती है, बायलैटरल सीरीज हो सकती है, इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, श्रीलंका सभी इसमें पार्ट ले सकते हैं। जिस ऊंचाइयों को अभी टेन पीएल छू रही है, काबिले तारीफ। पूरे विश्व में आज टेन पीएल के माध्यम से टेनिस बॉल क्रिकेट की सराहना होते हुए
ए सागर कामले।
इसी के साथ वापस चलते हैं इस मुकाबले में। थोड़ा सा समय जरूर मिला था, लेकिन वापस आएँगे ECRAFT SPIDER और ग्लोबल लिंक वेस्टार शिपिंग के मुकाबले में दूसरा ओवर लेकर सागर। रिवर्स स्वीप खेलने का प्रयास, अंदरूनी किनारा, रनआउट की संभावना हो सकती है, लेकिन वापस पहुँचे। चौसठ रन का लक्ष्य रखा गया है ग्लोबल लिंक वेस्टा शिपिंग्स की ओर से।
अभी नादिर भाई आएँगे फिर बैठ। आता हूँ। आए तुम? अभी नादिर भाई को फ्री किया ना थोड़ा।
एक बार फिर रिवर्स स्वीप खेलने का प्रयास, लेकिन बहुत ही बेहतरीन तरीके से गेंदबाजी करते हुए सागर। केवल आठ रन अभी तक आए हैं इस इनिंग में और एक विकेट भी गंवा चुकी है ECRAFT SPIDER.
ही बघा।
बहुत ही बढ़िया गेंद, टप्पा खाकर अच्छी उछाल वहाँ पर जरूर मिली सागर को, जिसे समझ नहीं पाए बल्लेबाज और भाग्यशाली रहे, बल्ले का बाहरी किनारा नहीं लिया गेंद, वरना नुकसान भुगतना पड़ता। बढ़िया गेंद एक बार फिर से बाहरी किनारा, कुछ देर के लिए हवा में जरूर थी गेंद, लेकिन सेफ लैंड कर गई, नो मैंस लैंडिंग जिसे हम कहते हैं। एक रन का और इजाफा होता हुआ स्कोर कार्ड में और आजम अपना खाता खोलते हुए इस एक रन के साथ।
कुछ देर जिद्दोजहद ज़रूर की है आज़म ने, लेकिन इस एक रन के साथ अपना खाता खोला इन्होंने। बहुत ही बढ़िया ओवर साबित होता हुआ अब तक का सागर की ओर से। बहुत ही बढ़िया गेंद, उतना ही बेहतरीन शॉट। लॉन्ग ऑन के क्षेत्र पे छह रन। काफ़ी लंबा शॉट निकलता हुआ वाजिद के बल्ले से। भांप लिया था गेंद को, टप्पा खाते हुए। जिस तरीके से आई थी गेंद बल्ले पर, उसी तरीके से लपक दिया उसे। छह रन बढ़ाए अपनी टीम में। एक बार फिर से हवा में गेंद, फील्डर उसके नीचे मौजूद और बहुत ही बेहतरीन जजमेंट। क्या ही कहने इस खिलाड़ी के। बहुत ही बढ़िया कैच लेकर एक बार फिर से अपनी टीम को सफलता दिलाने में कामयाब हुए हैं। स्पाइडरमैन की तरह लपका है उस गेंद को अविनाश ने।
बॉलर नहीं मग बॉलर ये बॉलर टेंटेटिव है ना अनिकेत?
अनिकेत राव। ये दोनों एक ही रूम में हैं, अनिकेत और सागर।
कौन?
अनिकेत अनिकेत राव राउत।
Aniket Raut back into the attack with his spell second in the team's third over in progress. And also Rashid, the new man, comes in to replace Wajid.
Strike पे कौन है?
The new batsman, Rashid on strike, he'll be facing Aniket. Outside the off stump, just open the face of the bat and given the direction towards the point area. Just one run to be added on that occasion, and he is straight away off the mark.
ये ले ये ये पियो। पूरा रखा था वो क्या किए तुम लोग?
Now, a much depends on these two, Azam Agwan and Rashid. They need to build up a partnership here, though the target is not a very big one at this moment, but still a beautiful piece of bowling work done by Aniket Raut, changing the pace, has done the trick. A dot ball. Third over in progress, 16 is the score on the scoreboard for the loss of two wickets so far.
जहीर भाई के पास है। डगआउट में देखो।
Down the leg stump, we'll have to wait for the call. Yes, indeed, wide umpire signals it as one more extra run added to the scorecard. And I also would like to thank our scorer.
क्या है भाई राहिल? और उसके बाद नादिर मैनुअल।
And also I would like to thank our official scorer, who is also sweating himself here by counting each and every delivery and putting it into the right slot, Mr. Rahil Fansopkar. Beautiful shot. What an amazing placement that is. Straight onto the Petroman Events board. What a shot. He waited, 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 and then delivered. Six more runs added to the scorecard.
का नाम लेता है। अभी तुम्हारा सरनेम क्या है? पूरा नाम क्या है?
Nadir Hussain.
लास्ट लास्ट नादिर हुसैन। हाँ लेना ना तो
अच्छा अच्छा।
ये क्या है? उसके पास दो ना सेक्रेटरी के पास। बाजू हटो।
Beautiful delivery again, played it towards the deep square leg area, but there's a protection this time. Just one run to be considered on that occasion. Each and every single time I used to say this, whenever a batsman conceded a boundary, either it be a 4 or a 6, always a quality batsman rotates the strike soon after he concedes a boundary, and that is what exactly here Azam has done at this point. Soon after getting a six, uh, just rotated the strike and given an opportunity to Rashid to play further deliveries. Nicely ball this time outside the off stump, just wanted to cut it down towards the third man area, just found the inside edge, and the ball has just rolled down towards the wicket keeper. No run conceded on that occasion. A dot ball to end the over. After the completion of 3 overs, score goes to 24 for the loss of 2 wickets. Now this is turning out to be a very crucial game. 64 runs is the target, and ECRAFT Spider is trending on 24 runs now. 64 रन का लक्ष्य रखा गया है ECRAFT SPIDER के आगे, और अभी तक 3 ओवर की समाप्ति पर 24 रन बोर्ड पर लग चुके हैं 2 विकेट के नुकसान पर। जी हाँ, इसी मुकाबले की मैं बात कर रहा था, हिंदुस्तान बनाम पाकिस्तान, जिसको लीड करेंगे इंडिया की ओर से अंकुर सिंह कप्तान है और ओमकार देसाई उप कप्तान, साथ ही साथ शिराज अहमद कप्तान रहेंगे पाकिस्तान की ओर से, और जहीर कालिया बहुत ही बड़ा नाम 10 PL में फिलहाल उपकप्तानी करेंगे पाकिस्तान की ओर से। काफी उत्साहित होते हुए, उत्तेजित होते हुए दर्शक इस मुकाबले के लिए बिल्कुल बने रहिएगा हमारे साथ कल 11 मार्च 2020 ठीक 10 बजे इंडियन टाइम होगा 10 बजे का, और यहां पर आप देख सकते हैं 8:30 बजे लाइव शारजाह अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम से।
Joji Thomas bowler. Joji. Joji बोलो sir, Joji Thomas. Joji.
गेंदबाजी में परिवर्तन, जोजी थॉमस आए हैं गेंदबाजी का भार संभालने के लिए। कमेंट्री बॉक्स छोर से अपने खाते का पहला और टीम का चौथा ओवर लेकर। बढ़िया गेंद, अंदरूनी किनारा और वापस लौटना पड़ेगा आजम को। काफी आक्रामक लय पर जरूर नजर आ रहे थे, लेकिन बिना समय लिए प्रहार करने की कोशिश और विकेट गवा बैठे। सीधे विकेट कीपर के हाथों में जाती हुई गेंद और एक आसान सा कैच और एक बड़ा झटका लगता हुआ ECRAFT SPIDERS को।
नहीं है मेरे
जोहेब आए हैं नए बल्लेबाज रिप्लेस करने के लिए आजम को। बढ़िया गेंद सीधे ब्लॉक होल पर किया था, लेकिन एक रन लेने से नहीं रोक पाएंगे जोहेब को। और आते ही अपने खाते की शुरुआत की जोहेब ने एक रन के साथ। तीन विकेटें जरूर गवा चुकी है, लेकिन 25 रन अभी भी स्कोर कार्ड पर मौजूद। चाहिए कि एक साझेदारी यहां से बनाएं ताकि लक्ष्य की ओर बढ़ सकें। यदि विकेट गंवाएंगे तो निश्चित रूप से प्रेशर बढ़ेगा बल्लेबाजी पर और अंजाम कुछ भी हो सकता है, इसका परिणाम कुछ भी हो सकता है। एक छोर पर राशिद तो दूसरे छोर पर जोहेब।
ब्लॉक होल एरिया में एक बार फिर से रूम नहीं देना चाहते किसी भी बल्लेबाज को रन्स बनाने का। कोशिश पूरी होती हुई दोनों ही बल्लेबाजों के ओर से कि गैप ढूंढे और बाउंड्री बटोरें। बहुत ही बढ़िया गेंद, काफी बल के साथ घुमाया था बल्ला, लेकिन चीते की तरह दौड़ लगाई अनिकेत ने और केवल एक ही रन से संतुष्ट किया वहां पर जोहेब को। बहुत ही बढ़िया गेंदबाजी अभी तक देखने को मिली जोजी की ओर से। अच्छी गेंद, एक बार छोटी गेंद, जैसे कि मैं हर बार कहता हूं जब कभी आप छोटी गेंद करते हैं तो गति होना आवश्यक, और उसी गति के साथ ये गेंद की थी जोजी ने, जिसका परिणाम हुआ डॉट बॉल। बहुत ही बढ़िया गेंद, एक बार फिर से गुड लेंथ स्पॉट पर फेंकी हुई गेंद। लंबा प्रहार जरूर करना चाहते थे राशिद, लेकिन एक ही रन से संतुष्ट होना पड़ेगा और इसी एक रन के साथ ओवर होता हुआ समाप्त। स्कोर पहुंचा ECRAFT SPIKERS का 28, 3 विकेट के नुकसान पर। और यहाँ पर समय लेंगे स्ट्रेटेजिक टाइम आउट का, और उसके बाद आपको आगे का हाल सुनाने के लिए आएंगे कमेंट्री में मशहूर जिनकी आवाज है, हिंदुस्तान की जो आवाज बनकर आए हैं शारजा स्टेडियम पर। जी हाँ, बड़े ही काबिल तारीफ होनहार काफी अनुभवी कमेंटेटर हरीश पांड्या जी।
बहुत बहुत शुक्रिया। वेलकम तारीफ सैयद जी। थोड़े दूर रहते हैं पर ध्यान बराबर रखते हैं हमारे तारीफ भाई, आपका स्वागत है। Welcome guys to 10PL season 3, cricket at its best on the globe. And when it comes to tennis cricket, you cannot remain away from the all live action happening here at Sharjah International Stadium.
We are thankful to Sharjah Cricket Council, Emirates Cricket Board and ICC for uh, blessing this tournament with their support and cooperation. We are also thankful to all our sponsors. Our title sponsor Petroman, venue partner Sharjah Cricket Stadium, digital partner eCraft Media, F&B partner Delhi Darbar, support sponsor WBT Teak Timbers, Gulf International, Global Computers who have sponsored the Man of the Match award, Arian Hygiene Guard, we are thankful to them as well. Kitting partner OK, travel partner Air Arabia, beverages partner Meltwater, live streaming partner 7070, and creative partner Tools Marcom Private Limited. What a fantastic game of cricket between uh, ECRAFT SPIDERS and uh, Globelink Weststar Shipping. Aniket has already bowled his two overs, given away 17 runs and claimed one wicket. Thomas has also bowled one over four runs and one wicket. Now 24 balls and 36 to get. As we see the over commencing from the far end and bowler is Sagar Kamble, a very popular creator, uh, cricketer from uh, Ratnagiri in Maharashtra in India. Took hat-trick in Ratnagiri Champions Trophy just about a month ago. First delivery, banging it short, and uh, that goes aerial route for six valuable runs. Great timing that was. Rashid playing it. 34 for 3. This is what cricket is all about. ECRAFT SPIDERS. They are hungry for the victory. They know that we can do it. Now, all they need is another 30 runs from here. Rashid on 10.
This time a ground shot. Now this is what I call a technically correct batting. Irrespective of the format of the game, once you hit a boundary or a six, take a single and rotate the strike. And that's what uh, is done by Rashid. And now he has given opportunity to his partner Zoheb to go ahead and face Sagar Kamble. 29 runs required to win the match. Required run rate is dropped to 7.91. Just one extra so far. Globalink Weststar Shipping will have to pull a trick out of their hats. Another half tracker delivery and very easy picking towards uh, deep mid wicket. It is also called cow corner because in traditional cricket, uh, batsmen used to play with straight bat and hardly two or three shots used to go to mid wicket. And uh, if no one is going there, then the grass over there can be uh, grazed by cow, and that is how it was called cow corner in uh, cricket by Englishmen. 36 for 3. Oh, what a brilliant delivery that was. Pitched perfectly and slanted across uh, the stumps to the wicketkeeper's hands. Sagar Kamble is known to produce uh, these kind of magical deliveries. 36 for 3. Another powerful hit. And that will go to the fans for four. Oh, what a glorious looking uh, on drive. Four runs. Yeah. Rashid Fan Club, RFC, 40 for 3. Well, you certainly need a fans who can do anything and everything for you. And Rashid certainly inspired by his uh, fan club, his friends. 40 for 3, another 24 required to win the match. And this game is slipping away from the hands of GWS. Wide outside the off stump, declared wide. 41 for 3. Every run is being cheered up for ECRAFT uh, SPIDERS.
Beautiful delivery and uh, no opportunity for any runs. Sagar Kamble finishes his over. Sagar uh, slightly costly compared to his uh, overall resume in cricket. Two overs, 20 runs and one wicket. Beautiful lighting and illumination arrangements here at uh, Sharjah Cricket uh, Stadium, state-of-the-art facilities. And I shall request both the teams to be ready. Interglobe Marine taking on uh, 11 Warriors, Yash Bisia Lions. Well, today's a great day. We saw Warriors, we saw Tiger of Raigad, and then uh, now we are seeing the Spiders. Tushar Randive, another uh, popular cricketer from India. 18 balls, 23 to win. Current run rate 8.20, required run rate 7.67. Rashid uh, is on 15 and Zoeb is on 3. Over commences from the pavilion end. Cross-batted shot and uh, Arshad the Hondo, the fielder there. A nice throw. 17 balls, 22 to win. 42 for 3 is the score. Rashid has uh, batted with a lion's heart and he wants to get his team back to the winning ways because uh, they missed out on the opportunity in the first game. It is all about survival of the fittest. And if you are fit, you will survive. And if you have to survive, you have to be fit. If you are fit, then you automatically become super hit in cricket. 42 for 3, 17 balls, 22 to win. Tushar Randive.
At this time, look at the way he has uh, plundered that ball out of the park for a monstrous six. Oh, on the rise. That was a hot shot. That was a golf hit, reminding me of Phil Mickelson playing golf somewhere at Miami Beach, California. And uh, the way it was hit, it was neat and clean hitting. 48-3. Rashid on 20 of 11. Wide delivery. Target becoming slightly easy now for ECRAFT SPIDERS. 49 for 3. Poking it to the point, takes a single. 50 for 3. Both the batsmen are complementing each other very well. That's what you got to do. Understand the needs of your partner. What are the preferences? Trying to go for a helicopter shot, and that helicopter landed in safe zone for a single. Score 51 for the loss of uh, three wickets. 14 balls, 13 to win. Nail biting finish. Can Tushar Randive make it a photo finish? A dot ball to batsman uh, Rashid. Rashid is not out on 22. A very well played innings by him. Wide ball. These wide balls can prove costly in the crucial stages of the game. And that is why stump to stump bowling is always uh, recommended in limited overs game.
This time on the legs of uh, the batsman, and he has reviewed it. Rashid and uh, match referee Aslam Sarguru will decide the fate of that delivery. Last match of the night will be between Interglobe Marine taking on 11 Warriors Yash Bishia Lions, the defending champions. And uh, so OUT, that's out. And uh, Rashid comes back. But uh, what a swashbuckling innings by him. New batsman is Isru. Isru will be remembered this year for hitting uh, six to Zahir Kalia. 13 balls, 12 to win. Current run rate 8.91, required run rate 5.54. It's a chilled weather.
Joji continue right?
Last over will be bowled by Joji. And uh, Joji will be bowling to none other than Zoeb Shah. Oh, closing his eyes and uh, trying to play that delivery leg by.
नए ओवर की शुरुआत कर चुके हैं यहाँ पर जोजी जोजी के सामने बैट्समैन है इसुरु। इसुरु नाम से मुझे एक श्रीलंका के क्रिकेटर की याद आई, इसुरु उडाना, जो क्रिकेटर हुआ करते थे। जोजी की ये गेंद बहुत ज़्यादा तेज करने का प्रयास, बॉल अपनी दिशा से भटकती हुई और वाइड बॉल अंपायर द्वारा। वाइड बॉल और सिगरेट स्मोकिंग ये दोनों नुकसानकारक है, न करे न करने दे, महँगे पड़ सकते हैं। 54 फॉर 4। इस बार विद टाइट चाबुक शॉट और ये लगा सिक्स। इसरू बैट्समैन हमारा इसरू जो हो गया शुरू। एक रन शॉर्ट मिड विकेट पर, दूसरे की दौड़ और पूरा कर लिया इसरू ने। स्कोर आगे बढ़ता हुआ 62 फॉर 4 और अब मैच जीतने के लिए केवल दो रनों की दरकार है। ECRAFT SPIDERS इस मैच को जीत लेंगे ऐसी पूरी संभावना। ओनली टू टू विन। बल्ले का सीरा और मोटा सीरा लेती हुई गेंद गई विकेट कीपर के हाथों में, जोजी को मिलती हुई यह सफलता और वापस लौटते हुए बैट्समैन इसरू।
कैच लिया विकेट कीपर मैगी ने। नए बैट्समैन है इजाज अनवर। हमारे अरशद भाई भी कमेंट्री बॉक्स में आ चुके हैं। अशरफ भाई, Yash Bisiya Lions 11 Warriors YBL team तैयार हो रही है। यहाँ केवल दो रन चाहिए, 62 फॉर 5। रशीद की पारी बहुत ही तगड़ी और इसरू द्वारा भी अच्छी बात। ओह, नजर हटी दुर्घटना घटी। जोजी, ये जोजी का पावर है। एक और विकेट, छठे विकेट का पतन। एजाज अनवर आउट। हैट्रिक पर और नए बैट्समैन है साकिब। जोजी अगर ये हैट्रिक ले लेते हैं मैच में नया रिकॉर्ड हो जाएगा। और फिर एक चीज मैं पक्की कह सकता हूं कि लोग थ्री जी फोर जी भूल जाएंगे और याद रखेंगे केवल Joji. Joji on hat-trick. Globalink Weststar Shipping, पिछले साल क्वार्टर फाइनल का मुकाबला मुझे याद है, जिस तरह से यही टीम ने टर्न आउट किया था, क्या वो एक बार फिर से कर सकते हैं? एक चमत्कार। सात गेंदे दो run, seven balls two run to win. Perfect yorker, Joji ने कामयाब ओवर पूरा किया। यहां पर सात ओवर बासठ रन छह विकेट और अब आखिरी छह बॉल में दो रन। छह बॉल में दो रन की जब बात आती है तो अब नए ओवर को लेकर आ रहे अविनाश रामगुड़े, जिनको पप्पू भी कहा जाता है। और क्या पप्पू पास होगा? आइए देखते हैं। छह बॉल दो,
चांगली मॅच, चांगली मॅच आहे.
यहाँ पर जो एक्स्ट्रा रन गए वाइड के रूप में, उनकी तरफ ग्लोबलिंक वेस्टार शिपिंग को देखना होगा, क्योंकि क्लोज मैच जब होते हैं तो एक्स्ट्रा रन जो है ये गेम चेंजर बन जाते हैं। अविनाश रामगुड़े कोई करिश्माई गेंदबाजी अगर कर लेते हैं तो ग्लोबलिंक वेस्टार शिपिंग इस मुकाबले को जीत सकती है। एक स्लिप लगाई गई है। सबमरीन बॉल नीची रहती हुई, और जैसे ही बॉल नीची रही विकेट कीपर के पास गई, अंपायर मोहम्मद रफी 10 कदम चले इवनिंग वॉक करते हुए, और अब मिडनाइट वॉक। रात को डिनर करने के बाद कई बार मुखवास खा के आप ऐसे चलते हैं। 4 बॉल 2 रन, अविनाश रामगुड़े क्या वो इतिहास लिखेंगे? 4 बॉल 2, स्ट्राइक पर है बैट्समैन जोएब शाह। 2 गेंद जोएब समझ नहीं पाए। अगली गेंद इस बार बड़े आराम से प्लेस कर दिया स्क्वायर ऑफ द विकेट, और ये मैच को जीत लिया है 4 विकेट से ECRAFT SPIDERS ने। अभिनंदन, 2 पॉइंट आपने हासिल किए हैं। और ECRAFT SPIDERS, I request both the teams to shake hands before they come out. I, I request both the teams to shake hands with each other. Fantastic performance by ECRAFT SPIDERS. पहला मैच हार गए थे, लेकिन कोई भी हार हमेशा के लिए नहीं होती। मैच समरी, मैगी 16 बॉल 23, जिमी दरबार 15 बॉल 17, कृष्णा पवार 7 बॉल 10, अरशद ऑन्डो 5 बॉल 8 और इजाज एक ओवर।